बच्चों, आज मैं तुमको एक कहानी सुनाती हूँ। किसी जंगल में एक बड़े पीपल के वृक्ष पर बगुलों का एक परिवार रहता था। उसकी जड़ में रहने वाला सांप अक्सर इन बगुलों के बच्चों को वृक्ष पर चढ़कर खा जाता था, जिसके कारण बगुले बहुत दुखी और उदास रहते थे। एक बार सारे बगुलों ने इकट्ठे होकर यह सोचना आरंभ किया कि इस हत्यारे सांप से अपने बच्चों की रक्षा कैसे की जाए। उनमें से एक बूढ़े बगुले ने बहुत सोच विचार करने के बाद कहा, हम लोग तालाब से मछलियाँ पकड़कर लाते हैं। उन मछलियों को सांप के घर से लेकर नेवले के बिल तक बिछा देते हैं। नेवला अपने बिल से निकलकर मछलियाँ खाता हुआ सांप के बिल तक पहुंचेगा और सांप को मार डालेगा। बूढ़े बगुले की यह बात सबकी समझ में आ गई, पसंद भी आई। उन लोगों ने रातों रात यह काम कर डाला। सुबह उठते ही नेवले का पूरा परिवार मछलियाँ खाता हुआ सांप के बिल तक पहुँच गया। वे सांप को खा रहे थे, तभी उन्होंने बगुलों के बच्चों की चूचू सुनी। वाह वाह, एक शिकार के बाद दूसरा शिकार। नेवले बगुलों के बच्चों पर टूट पड़े और देखते ही देखते उन्हें खा गए। जब शाम को बगुले आए तो उन्होंने अपने बच्चों को नहीं देखा। उन्होंने देखा सांप मरा पड़ा है और बगुलों के बच्चों के पंख बिखरे पड़े हैं। उनको समझते देर नहीं लगी कि नेवले ने पहले सांप को मारा, उसके बाद बच्चों को खा लिया। सभी बगुले रोने लगे, पछताने लगे, लेकिन अब पछताने से क्या होता। इसलिए सयाने लोग कहते हैं कि कुछ भी करने से पहले पहले उसका परिणाम सोच लें, अन्यथा पछताना पड़ेगा।